संभाजवादी पाटी के राष्ट्री अध्यक्ष ने कहा कि विश्णू का मंदिर बनाना है अखलेश यादव तुम्हें विश्णू का मंदिर बनाने का अधिकार है तुम संभाजवादी पाठी के सदर नहीं हो अध्यक्ष नहीं हो तुम नमाजवादी पाठी के अध्यक्ष हो तुम्हारा बनाया हुआ तुम्हारे पिता का बनाया हुआ राजनितीत पुत्र मुहम्मद आजम खान, उसने बयान दिया है, कि अमर सिंह से लोगों को काटना चाहिए, उनकी जवान हो रही बेटियों के उपर तिजाप फेकना चाहिए, बेटिया तुम्हारी भी है, बेटिया तुम्हारे परवार में अन्य लोगों की भी है, वो स्वास नहों तो तुम मुलायम शिंग जी के पत्नी साधना जी से पूछो, तुम्हारे भाई और उनकी पत्नी बिवेक और उनकी पत्नी बंदना, तमाम जगडे के बाद, साधना जी के कहने से रोते हुए हमारे पास आये थे, बरसों से जेल में पड़े सिस्किया ले रहे उन्हें अकेले, तमाम बिरोत के बावजूद, वकील से लेकर के अदालत तक उनकी मदद करके तुमारे घर की रोती वे वह के आसुओं की सिस्कियों को मैंने बंद किया, उसके आसु पोछे, जबकि तुम और तुमारा परिवार, जब हम अनावस्य कारणों से, तुम बच्चों का आसु फुछरे, ना तुम आये, ना तुमारे पिताये, ना तुमारे परिवार आये, तुम विष्णों का मंदिर बनाओगे, नमाजवादी पाठी के अध्यक सखलेश, तुमारा पाला हुआ, तुमारा पैदा किया हुआ, तैंबूर लंग अलाव दिन खिल नादिर सहाब दाली और महमूद गजनवी की नसल और सस्कृती का राक्षस आजम खान हमारी बेटियों को तेजाप से नहलानी की बात करता है, हमें काटने की बात करता है, मैं उत्तरपरजेस और हिंदुस्तान के हिंदू समाज को कहूंगा, और इसके लिए मुझे संप्र समान से समझता करना, तो ऐसी धर्व दिर्व से इक्स्टाश्य से मैं कान पकड़ता हूं, असा फकुल्ला खान और कलाम ऐसे रास्भत मुसल्मानों का सम्मान मैं कर सकता हूं, लेकिन तैमूर नादिर सहाब दाली, अलाउद दिन खिल जी और महमूद गजनवी की नसल और स गजनवी के बताता है, जो यह कहता है कि गुलाम नभी आजाद हिंदूस्तान का बजीरी नहीं है, क्योंकि वह वो उसका स्मिर से आता है, जिसके लिए आज तक तैने ग़्वा कि वो हिंदुस्तान का इससा है या नहीं, जो हमारे प्रधानमंतरी निरन लमदी का आतंक वा हूँ बड़ा इस्क्रीन ले करके उत्तर प्रदेश के क्या विष्णु का मंतिर बनाएगा यह नमाजवादी यह समाजवादी नहीं है जो जिसके घर की बहु बेटियों की जत मैं जिन्दगी पर बचाता रहा जगड़े के बाद भी बचाया पूछो अंदरा से अपने अखलेश से तेशाब से भमर बच्चों को जलवाऊगे तुम्हारे भी बच्चे ले सुमारे घर में भी बहुए और माए हैं पूरे उत्तर प्रदेश के बावग मोर गली जिव दिखा सकत्री नें करो बारिकार सख्но के बारे मैं जांता हो ल्यकिकार बनि 17 चत्री जीवे आगे जीवन को दिक्तार तुम्हारे दमाजवादी पाठी के इस रक्षस के एक एक इड का जवाब अगर पठर से ने दिया तुम्हें चत्री की संतान नहीं संभल के रहना बच के रहना तुम्हारी हर चुनोती का मुकाबला करने के लिए दिरता से तयार हो नमस्कार